पुलेकर राज में लागू लोगडाउन ने जिले के किशानों की कमर तोड़कर रख दिये है। चत्रा जिले के गिद्धोर परखंड के जपुआ गाउं में इस वर्स बड़े पैमाने पर तरबूज की केती हुई है। यहां के लगवग दो दर्जन किसानों ने तरबूज की केती किये है। जपुआ के इन किसानों ने लगवग 20-25 एकड़ में फसल हुगाई है। लेकिन लॉगडाउन होने के कारण किसान काफी मायूश है। केतों में फसल पड़ी है। खरीदार नहीं पहुंचने के कारण किसानों काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। यहां तक कि किसान ओने पौने दामें तरबूज बेचने को मजबूर है। पहले तो अफिन के खेती होती थी, सरकार बुद्जी दिये तो थारगुज के खेती किये। थारगुज तो बहुत सारा करन रहा ही। बेंक से कर जले कर के खेती किये हैं थारगुज के शील से ृuchen से तेल जला करके थारगुज पता रहे हैं। मार्केट में थार्गुज भीक नहीं रहा है। खेत में बैंक से लोन लिया हूँ, वो सब कैसे भर पाएंगे, नहीं हम लोग को दवा मिलता है, सब हम लोग खरीद कर काम कर रहे हैं, सरकार से बैंक दुबारा लोन भी लिया है। खेता लोग अबर, खरीद काम कर रहे हैं, सरकार से बैंक कर रहे हैं। फेटी बाड़ी में इंगे जो हम चोड़ दे उसे बहुत सारा नुकसान है और खेटी जो भी टाइप एक खेटी है वो लोग करें हम लोग help करेंगे और कर भी रहे हैं लोग अभी बहुत अच्छा खेटी वेती कर रहे हैं और marketing के लिए जहां तक है वहाँ हम लोग कोशिस कर रहे हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि तार्वुच की खेती करने के बाद जो है यहां के लोगों को काफी नुक्सान जहलना पर रहा है